दीपिका अपने बच्चे के होने वाले पिता यानी कि सोहेब को स्पेशल ट्रेनिंग दे रही है। किस चीज़ का ट्रेनिंग हो रहा है आप लोग यहाँ पे देख के समझ सकते हैं। वैसे मैं बता दूं कि आप लोग जो सोच रहे हैं वो वो नहीं है। यहाँ पे सोहेब के हाथ से एक अंडा गिर गया है, बस सोहेब उसी को उठा रहे हैं और दीपिका उनको छेड़ रही है कि आपकी ट्रेनिंग हो रही है, आप बहुत जल्दी पिता बनने वाले हो, तो ये सब सीख जाओ, आपके लिए बहुत अच्छा है। वैसे सोहेब यहाँ पे किचन पे आए हुए थे अपने प्रेग्नेंट वाइफ के लिए कुछ बनाने के लिए। वैसे सिर्फ बात प्रेगनेंसी की नहीं है, मदर्स डे गया तो उसके लिए वो स्पेशल अपने मम्मी के लिए और बहुत ही जल्दी होने वाली मदर यानी कि दीपिका के लिए कुछ बनाना चाहते हैं, तो उसी लिए वो किचन में आए हुए थे। लेकिन चलिए किचन थोड़ा सा फैल गया, ये सब कुछ भी साफ़ हो गया, तो यहाँ पे डिसाइड हो गया कि यहाँ पे खास्ता बनेगा। तो खास्ता की रेसिपी जो है वो मौसी बताएंगी। तो मौसी से पूरी ट्रेनिंग ले रहे हैं सोहेब कि किस तरह से खस्ता बनेगा। तो मौसी ने अच्छे से ट्रेन कर दिया क्या चाहिए क्या नहीं। वैसे मैंने कभी नहीं बनाया तो मैं भी इसी वीडियो से सीखूंगी, आप लोग भी सीखिए। वैसे दीपिका तो बहुत अच्छा खाना बनाती है, हम सब ने देखा है, सारे खाने एकदम परफेक्ट है, बनाती है, पूरे घर को खिलाती है, सोहेब को खिलाती है। मुझे इनके हाथ के बिरयानी बहुत पसंद है, स्पेशली दीपिका के हाथ के। तो सोहेब क्या बनाते हैं चलिए हम देखते हैं। तो सोहेब ने यहाँ पे मैदा लिया, सबसे पहले हाफ किलो मैदा, उसमें वो ढाई सौ ग्राम चीनी डाल रहे हैं, मतलब जितना आपको चाहिए आप डालना, मिठास के हिसाब से एकदम परफेक्ट माप से यहाँ पे घी डाला जा रहा है। घी अच्छे से डालेंगे नहीं तो जो खस्ता है ना वो बनेगा नहीं। इसमें मोयन बहुत अच्छे से देना चाहिए, तो इसलिए सोहेब यहाँ पे मोयन दे रहे हैं अच्छे से। उसके बाद बीच-बीच में वो चेक भी करवा रहे हैं दीपिका से कि अच्छे से ये हुआ है कि नहीं। और जब दीपिका से अच्छे से परमिशन मिल गया तो यहाँ पे इलायची पाउडर डाला जा रहा है थोड़ा सा फ्लेवर के लिए, और इसको मलने के लिए, गूंथने के लिए दूध का यूज़ किया जा रहा है। तो यहाँ पे अच्छे से सारे जो चीज़ इंग्रेडिएंट्स चाहिए सब डाल चुके हैं सोहेब, और दोनों हाथों से एकदम लगा के इसको गूंथ रहे हैं। सोहेब का छुट्टी है, सूट नहीं है, इसीलिए सोहेब पूरा दिन अपने वाइफ के लिए लगा रहे हैं, क्योंकि उनकी वाइफ भी अपनी पूरी लाइफ उनके लिए सेक्रीफाइस कर दी है। उन्होंने बहुत कुछ सुना है लोगों से, फिर भी वो अपना हंड्रेड परसेंट देती हैं और बहुत अच्छे अच्छे खाने बना के खिलाती हैं अपने हस्बैंड को। अब सोहेब की बारी, देखते हैं सोहेब क्या बनाते हैं। तो फाइनली ये बन चुका था, आधे घंटे की रेस्ट के बाद उसको बेला जा रहा है। तो इसको नॉर्मली रोटी से थोड़ा मोटा बेलने के बाद कुकी कटर जो होता है, अगर वो नहीं हो तो ग्लास या फिर कटोरी जो भी राउंड शेप में हो या कोई दूसरे शेप में भी, बस प्रेस कर करके गोल गोल काट लेना है। सारा एक संग कर लेंगे, कटिंग हो जाए। गैस को जो है वो हाई एंड मीडियम फ्लेम में रखना है। अच्छे से तेल गरम हो जाए तो उसको डाल देना है, जितने भी हमने बेल के रखा है खास्ता डाल देना है। यहाँ पे दीपिका चेक कर रही है क्योंकि पूरा परफेक्टली सोहेब को नहीं कर पाएंगे, जैन से मैं खुद नहीं कर पाती, मेरे से नहीं हो पाता। यहाँ अच्छे से चेकिंग के बाद जो है सोहेब ने टेस्ट कर लिया और अपने अम्मी को टेस्ट कराने के लिए गए।
तो यहाँ सबसे बड़ी दुख की बात है कि खस्ता बन तो गया, लेकिन ये खस्ता जो होता है ना, सॉफ्टनेस नहीं है, थोड़ा हार्ड हो गया। तो सोहेब का थोड़ा मन ख़राब हो गया, लेकिन कोई बात नहीं, माँ तो माँ है। बच्चे ने इतना एफर्ट लगाया, इतने प्यार से बनाया, ये तो उनके लिए क्या बोलते हैं, अमृत से भी, मैंने सब अमृत से भी टेस्टी खाना है। मम्मी को खिलाया, खाला को खिलाया, दीपिका को खिलाया, सबको खिलाया। तो फाइनली हम भी इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ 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 मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करना।